अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे सऊदी अरब का family Visit Visa के बारे में। थंबनेल आप लोगों ने देखा जिसमें मैंने लिखा है कि family visit visa का ए टू जेड सर्विस ये क्या है बताऊंगा वीडियो के आगे में। साथ में ये भी बताऊंगा कि फैमिली को बुलाने के लिए क्या-क्या रूल है 2024 का, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। देखिए, अगर आप में से कोई सऊदी अरब में काम कर रहे हैं तो आपके लिए अपनी फैमिली को सऊदी अरब बुलाना बहुत इजी हो गया है। पहले क्या होता था भाई, खाली बड़े पोजीशन वाले लोग अपने फैमिली को बुला सकते थे, लेकिन सऊदी हुकूमत ने ये रूल को काफ़ी टाइम पहले हटा दिया। अब सऊदी अरब में जो भी काम कर रहा, खाली इकामा आपका रहना चाहिए। आप चाहे लेबर हो या फिर हाउस ड्राइवर हो, ख़दामा हो, कोई भी हो, आप आपके पास अगर इकामा है तो family visit visa में आप अपने फैमिली को सऊदी अरब बुला सकते हैं। बहुत लोग बोलते हैं मेरे को फ़ोन मैसेज करके कि विज़िट वीज़ा चाहिए। देखिए, विज़िट वीज़ा बहुत तरह का होता है, family visit visa, business visit visa, tourist visit visa, personal visit visa. इसलिए विज़िट वीज़ा अगर आप किसी को भी बोल रहे हैं चाहिए तो क्लियर आपको मेंशन करना होगा कि कौन सा वीज़ा चाहिए। अगर family visa चाहिए तो ये भी आपको बताना पड़ेगा। स्टार्टिंग से प्रोसेस समझिए। सबसे पहले क्या है, आपका इकामा प्रोफेशन जो है कुछ भी रहे, लेकिन इकामा का जो वैलिडिटी है वो एटलीस्ट तीस दिन रहना चाहिए। पहले तीन महीना होता था, लेकिन प्रैक्टिकली मैंने देखा है तीस दिन भी अगर रहता है किसी का इकामा वैलिडिटी तो वीज़ा अप्रूव हो जाता है। मैंने किया है। अब सबसे पहले क्या करेंगे आप, जिनको आप बुला रहे हो उनका एक फॉर्म भरना पड़ता है। मैंने इस पर वीडियो बनाया है कि family visit visa में बुलाने के लिए फॉर्म को भरते कैसे हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा वो वीडियो का, वो वीडियो पूरा देख के आप लोग भर लेना। वो फॉर्म को आप इंग्लिश और अरबिक दोनों में से किसी में भी भर सकते हैं। लेकिन रिसेंट में कुछ लोगों के साथ में ये प्रॉब्लम हुआ कि उनको एक एरर आ रहा मिनिस्ट्री की तरफ से, मोफा के तरफ से, कि आप जो फॉर्म है ना उसको अरबिक में भरिए। तो ये क्या मामला है समझ में नहीं आया मेरे को। सबको नहीं आया ये चीज़, कुछ लोगों को आया, कुछ लोगों को आ रहा है कि अरबिक में भरो। अब जो लोग अरबी नहीं जानते उनके लिए थोड़ा ये चैलेंजिंग हो जाता है कि भाई अरबी में कैसे भरें। तो मैं आप लोग को बता दूं कि इसका सर्विस मैं देता हूं। आप में से किसी को अगर अरबिक में फॉर्म भरवाना है तो आप इसकी सर्विस ले सकते हैं। छोटा सा अमाउंट दे के मैं आपका फिल करने में हेल्प करूंगा। अगर किसी को इंग्लिश में भी भरवाना है तो भी आप इसका सर्विस ले सकते हो। अगर खुद से करना है तो आप खुद से भी कर सकते हो, मैंने वीडियो में बताया हुआ है। तो पहला काम ये है कि आप फॉर्म को भरेंगे। जब फॉर्म को भरेंगे ना, उस समय आपको ध्यान रखना है मिशन। मिशन क्या है? ये कॉन्सुलेट। इंडिया में दो मिशन है, दिल्ली मिशन, मुंबई मिशन।
अब दिल्ली के अंडर में अब वीएफएस सिस्टम हो गया। पहले हम लोग एजेंट को देते थे, भाई वो वीज़ा लगा देता था। अब वैसा सीन नहीं है, अब आपको खुद जाना पड़ता है, आपका फैमिली को जाना पड़ता है बायोमेट्रिक के लिए, पासपोर्ट जमा करने के लिए। तो आप अगर दिल्ली सेलेक्ट करेंगे तो दिल्ली के अंडर में तीन वीएफएस है, दिल्ली, लखनऊ, कोलकाता। पटना तरफ भी स्टार्ट होने वाला है बट ऑफिशियली हुआ नहीं है। तो दिल्ली के अंडर ये तीन वीएफएस हो गया। अगर आप मुंबई सेलेक्ट करते हैं तो मुंबई में मुंबई आता है, साउथ के जितने भी हैं वो सब आता है, जैसे बेंगलोर, चेन्नई, कोचीन, उसके बाद इस हैदराबाद, अहमदाबाद, गोवा, गोवा ऑपरेशन में नहीं है, ये सब आता है साउथ में। तो आप देख लेना आपका एरिया किधर सामने है। अगर मुंबई साइड में है तो मुंबई सेलेक्ट कर लेना, अगर दिल्ली साइड में है तो दिल्ली सेलेक्ट कर लेना। मैं जमशेदपुर से बिलोंग करता हूँ तो मेरे एरिया से अगर आप कोई हो, बिहार हो गया, जमशेदपुर, झारखंड, बंगाल, उड़ीसा, तो आप लोग दिल्ली सेलेक्ट करना, कोलकाता नज़दीक पड़ेगा। ओके, ये फॉर्म भर लिया। फॉर्म भरने के बाद क्या करना होता है, इसका तस्दीक कराना पड़ता है अगर आप हाउस ड्राइवर हैं। अगर आप कंपनी वर्कर हैं तो कंपनी में चैम्बर कराना पड़ता है। मान लीजिए आप लोग हाउस वर्कर हैं, डोमेस्टिक वर्कर हैं, तो आपका चैम्बर नहीं होता है। आपका कफिल क्या करेगा ना, आपका रिक्वेस्ट नंबर को तस्दीक कर देगा, अप्रूव कर देगा, हो गया काम, उसमें कोई चार्ज भी नहीं लगता। वहीं पे अगर आप कंपनी में हैं, मान लीजिए आपका कोई कंपनी है जिसमें आप काम कर रहे हो, तो कंपनी का एचआर को या जीआरओ को वो फॉर्म भर के देना है, तो वो क्या करेगा, उसको चैम्बर कर देगा, चैम्बर से अप्रूव करवा देगा ना, तो वो अप्रूव हो जाएगा। अब बहुत सारा कंपनी ऐसा होता है ना भाई जो चैम्बर नहीं करता है, चैम्बर करने में ड्रामा करता है। कई कंपनी का एचआर, एडमिन लोग ये परेशानी में डाल देते लोगों को। ऐसे में क्या होता है, लोग बाहर से भी चैम्बर कराते हैं। बाहर से कराना क्या लीगल है? बिल्कुल लीगल है। चैम्बर क्या है, सऊदी हुकूमत ये कहता है कि सऊदी अरब में जिसके पास भी सीआर है, चैम्बर है, वो किसी को भी चैम्बर अप्रूव कर सकता है, चाहे आपका कंपनी का वर्कर हो या ना हो, कोई भी हो। तो इसलिए लोग बाहर से कराते हैं। लेकिन चैम्बर करने में रिस्क है, जो कर रहा है उसके ऊपर रिस्क रहता है कि जिसका आप कर रहे हो कहीं वो कुछ वायलेशन कर दिया तो आपका चैम्बर पे इम्पैक्ट पड़ेगा। तो जो लोग करता है ना उसको ये टेंशन होना चाहिए, जो लोग कराते हैं उनको टेंशन नहीं होना चाहिए। लेकिन नॉलेज का अभाव के कारण ज़्यादातर लोगों में उल्टा रिएक्शन रहता है। तो देखिए आप लोग करना क्या है कि चैम्बर करा लेना है। अगर आप में से किसी का कंपनी चैम्बर नहीं कर रहा है तो आप लोग मुझसे या मेरी टीम से कांटेक्ट कर सकते हैं। मैं चैम्बर करा के भी देता हूँ, चैम्बर के साथ साथ अप्रूव करा के भी देता हूँ। ओके, इतना हो गया क्लियर। अब मान लीजिए वीज़ा अप्रूव हो गया। वीज़ा अप्रूव होने के बाद अब वीएफएस का सीन हो जाता है, वीएफएस का अपॉइंटमेंट लेना है। उससे पहले एक चीज़ और बता दे रहा हूँ, बहुत लोगों में डाउट रहता है कि भाई हम किसको किसको बुला सकते हैं, किसको नहीं बुला सकते। तो आप अपने ब्लड रिलेशन में सभी को बुला सकते हैं, लगभग सभी को। आपका ब्लड रिलेशन में जो जो आता है, आपका माँ बाप, बीवी बच्चे, या हस्बैंड, अगर कोई लेडीज़ है तो हस्बैंड बुला सकते हैं, सास ससुर को भी बुला सकते हैं। इसके बाद जो थोड़ा दूर का रिश्ता हो जाता है ना, उनको बुलाने में तो आप फील करोगे लेकिन उनका अप्रूव नहीं होता है, ज़्यादातर चांस है रिजेक्ट हो जाएगा। जैसे आपका कजन ब्रदर या अंकल आंटी, वो लोग का रिजेक्ट होता है। अपना ब्लड सर्कल में सबका हो जाता है। अब देखिए, इसमें दो ऑप्शन मिलता है आपको family Visit Visa में, एक होता है मल्टीपल एंट्री, एक होता है सिंगल एंट्री। मल्टीपल एंट्री में क्या होता है, एक साल का वीज़ा तो रहता है लेकिन एक साल के अंदर आप जितना मर्जी आना चाहें जाना चाहें जा सकते हैं। मल्टीपल में ये फ़ायदा है। लेकिन एक ही साथ अगर ज़्यादा दिन रुकना चाहते हैं तो मल्टीपल का रूल ये है कि एक बार में आप नब्बे दिन ही रुक सकते हैं। नब्बे दिन जब हो जाएगा तो उससे पहले ही एक दो दिन पहले आपको वीज़ा को एक्सटेंड करना है। एक्सटेंड करने का रूल क्या है, या तो आप सऊदी अरब से बाहर निकल के कोई और देश चले जाओ फिर आ जाओ, या अपना होम कंट्री चले जाओ फिर आ जाओ, बढ़ जाएगा नब्बे दिन। या तो फिर अपना अबशर से एक्सटेंड करना है, लेकिन अभी जवाज़ात अबशर से नहीं कर रहा, ये काफ़ी टाइम से प्रॉब्लम चल रहा है। ज़्यादा चांस है पहली दफ़ा हो जाता है, उसके बाद ये प्रॉब्लम आता है, किसी को चौदह दिन मिलता है, किसी को मिलता ही नहीं है। तो ये एक मसला है। हालांकि जवाज़ात में जिनका सेटिंग है, अगर कोई बंदा है तो वो करवा सकता है, इसका भी सर्विस मैं देता हूँ। अगर किसी को करना है जवाज़ात से वीज़ा एक्सटेंड घर बैठे बैठे तो आप कांटेक्ट कर सकते हो। अगर मल्टीपल के जगह में सिंगल एंट्री वीज़ा आप लोग सेलेक्ट करते हो, सिंगल सिंगल मतलब क्या भाई, एक बार वो वीज़ा में आए और अगर सऊदी से निकल गए तो दोबारा नहीं आ सकते। ये भी वीज़ा को आप अबशर से बढ़ा सकते हैं। अभी तो सिंगल वाला बढ़ रहा है, छः महीने तक आप इसको आराम से बढ़ा सकते हैं। यहाँ तक क्लियर हुआ। अब मान लीजिए वीज़ा अप्रूव सब कुछ हो गया, वीएफएस का काम कराना है, तो वीएफएस के लिए क्या करना है, सबका अभी अपॉइंटमेंट आपको शेड्यूल करना है। वीएफएस जाने से पहले अपॉइंटमेंट लेना पड़ता है, लेकिन उससे पहले मैं आप लोग को सजेस्ट करूँगा कि डॉक्यूमेंट बराबर चेक कर लेना भाई, नहीं तो वीएफएस में परेशानी होगी। अगर हस्बैंड वाइफ दोनों के पासपोर्ट पे एक दूसरे का नाम नहीं है तो आप लोग मैरिज सर्टिफिकेट में अटेस्टेशन करा लेना, अपोस्टाइल करा लेना और सऊदी कल्चर करा लेना। इसका भी सर्विस देता हूँ, अगर चाहिए किसी को तो कांटेक्ट कर सकते हो। बहुत लोगों के साथ में क्या प्रॉब्लम हुआ ना, नाम इधर उधर है, हस्बैंड का नाम का स्पेलिंग थोड़ा बहुत मिस्टेक है, वाइफ का नाम इधर उधर है, तो ऐसे में भी प्रॉब्लम हो सकता है वीएफएस में। वीएफएस वाले मैंने देखा है पैसा खाने के लिए भी बहुत लोगों को सताते हैं, उनको पैसा दे दोगे ना तो वो माफ़ कर देते हैं। हालांकि एम्बेसी ना आपका वीज़ा रिफ्यूज़ नहीं करेगा अगर एक वर्ड इधर उधर है। हुसैन का भी स्पेलिंग एग्जांपल मैं बता रहा हूँ, अगर हुसैन किसी का बीवी का पासपोर्ट में H U S E N Hussain है और हस्बैंड का पासपोर्ट पे H U double S A I N है, हुसैन है, तो एम्बेसी के पास अगर जाएगा ना तो एम्बेसी वीज़ा रिफ्यूज़ नहीं करेगा। लेकिन वीएफएस आपको तंग कर देगा, बोलेगा नहीं नाम इधर उधर हम सबमिट नहीं करेंगे। अब देखिए उनको दे दिया वीएफएस को जिम्मा तो हम कुछ कर नहीं सकते। ये सारा चीज़ को हाईलाइट करना चाहिए, लेकिन लोग हाईलाइट करते नहीं। तो डॉक्यूमेंट आपका प्रॉपर है, तो ही वीएफएस की तरफ बढ़िए, नहीं तो उसको सही कर लीजिए। ओके, यहाँ तक क्लियर हो गया। अब अपॉइंटमेंट के लिए भी जो है ना, पहले बहुत इजी प्रोसेस था, अब ये भी थोड़ा टफ हो गया है। हालांकि अपॉइंटमेंट कैसे लेना है इस पर मैंने वीडियो बनाया हुआ है, आप लोग वीडियो देख सकते हो। अपॉइंटमेंट लेने के लिए अभी क्या करना है ना, सबका passport copy front back upload करना होता है। इसके अलावा फ़ोटो अपलोड करना पड़ता है वाइट बैकग्राउंड का, हस्बैंड का रिलेशन प्रूफ डालना पड़ता है। कुछ भी जो डॉक्यूमेंट वीएफएस वाले पहले अपलोड करते थे वो अब आपको करना पड़ेगा ऑनलाइन अपलोड, इनविटेशन सब कुछ। तो अपॉइंटमेंट लेना भी बारीकी से देखना पड़ता है, नहीं तो वीएफएस वाले लॉन्ज में आपको बोलते हैं लॉन्ज में लो। नॉर्मल में लोगे तो चार पाँच हज़ार बचता है, लॉन्ज में लोगे तो चार पाँच हज़ार जाएगा, इसलिए ये सब देख के करना पड़ता है। तो कुल मिला के ये कह लीजिए कि सऊदी अरब में family visit visa में फैमिली को बुलाना एक साल के लिए ईजी तो है, लेकिन अगर आपका सारा डॉक्यूमेंट बराबर है तो। तो यही है प्रोसेस। इसके बाद वीएफएस जब जाते हैं एक हफ्ता के अंदर, एक हफ्ता दस दिन में वीज़ा आ जाता है। अगर family visit visa से रिलेटेड किसी को कुछ भी सर्विस चाहिए तो आप लोग कांटेक्ट कर सकते हो। इस वीडियो में इतना ही, अपना ख्याल रखिए। Thank you so much for watching.